नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं वो हो जाता है यहाँ पर BA पार्ट फर्स्ट वालों के लिए सेकंड सेमेस्टर, ठीक है। सेकंड सेमेस्टर का यहाँ पर हम हिस्ट्री का लेक्चर देखने वाले हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। इसको आपको याद करना ही करना है क्योंकि क्वेश्चन भाई यहां से देखने को मिलने वाले हैं। हमने इससे पहले कौन से पार्ट दे रखे हैं? तीन पार्ट आपको दे रखे हैं गुलाम वंश से संबंधित, ठीक है, जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। तीन में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, तो उसे अच्छे प्रकार से पढ़ लीजिएगा। एक बार बस देखना है आपके लिए, सारा का सारा याद हो जाएगा। हेडिंगों पर क्या करना है, आपको ज्यादा फोकस देना है। और बात करते हैं ba में कैसा मिलता है, नंबर कैसे मिलते हैं ba में, तो बात करते हैं अगर आपकी हेडिंग मजबूत होंगी तो नंबर भी कैसे दिए जाएंगे आपके लिए, मजबूत दिए जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या है, क्वेश्चन को अच्छी प्रकार से देखना है। जो एक्स्ट्रा पॉइंट इसमें जोड़े जाते हैं रिलेटेड करके, क्योंकि क्वेश्चन क्या है बुक में अगर आप देखोगे तो यहां पर जो कुछ अधूरा देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो उसे क्या होता है, जब हम लेक्चर लेते हो तो आपके लिए पूरा कर देते हैं, आपको समझ में आए। अगर थ्योरी वाइज आप नहीं पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आने वाला है ना, रिलेट करके तो वही हो जाता है। तो बात करते हैं आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है वो हो जाए क्वेश्चन नंबर 4। अब इससे पहले के जो देख रखे हैं, क्योंकि हमने पहले क्या देखा है, गुलाम वंश, तो गुलाम वंश के प्रथम संस्थापक और अंतिम संस्थापक यहां पर हम देख लेते हैं जो कि हमें याद रहे। तो बात करते हैं पहले कौन आया था, इस बुक की बात करते हैं। शुरुआत होती है गुलाम वंश से। कहां से? गुलाम वंश से शुरुआत होती है। गुलाम वंश का जो प्रथम शासक हो जाता है वो कौन होता, ठीक है। गुलाम वंश का जो प्रथम शासक हो जाता है वो हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है। कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन बनता है कि गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था, तो वह हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक। यही क्वेश्चन बनता है कि अंतिम शासक कौन था, है ना, अंतिम शासक कौन था, तो अंतिम शासक हो जाता है कैकूबाद। कौन था भाई? कैकूबाद। तो दोनों की दोनों आपको क्या होने चाहिए, याद होने चाहिए। अब बढ़ते हैं, क्योंकि गुलाम वंश के बाद कौन आया है, गुलाम वंश के बाद आया है खिलजी वंश। कौन सा? खिलजी वंश। क्योंकि गुलाम वंश हमने पढ़ लिया, अभी क्या पढ़ेंगे, खिलजी वंश पढ़ने वाले हैं। और खिलजी वंश के प्रथम संस्थापक जो हो जाते हैं वो कौन हो जाते हैं, या प्रथम शासक जो होता है वह होता है जलालुद्दीन खिलजी। कौन हो जाता है भाई? जलालुद्दीन खिलजी, जो आपके सामने दे रखे हैं, इन्हीं के बारे में यहां पर हम पढ़ने वाले हैं। तो प्रथम शासक बहुत इंपॉर्टेंट है। खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। अब यहां पर हम बात करते हैं कि रुकिएगा, नाम क्या है इनका? नाम तो है जलालुद्दीन खिलजी, मगर ये है कैसे? नाम में देखोगे तो जलालुद्दीन, भाई जलालत मतलब कहते होंगे कि जो प्रजा है या फिर अदरबाई है उनमें मतलब जलालत भरी होगी, है ना, एक दो मतलब मारना, है ना, मगर इसमें जलालत कुछ नहीं है। इनके मन में क्या थी? उदारता देखने को मिलती है। क्या उदारता देखने को मिलती है? बहुत ही नरम और मतलब नरम तथा उदार दिल के थे, है ना, ये कह सकते हैं जलालुद्दीन खिलजी। नाम से बिल्कुल अपोजिट, तो आपको याद रहेगा कि हाँ जलालुद्दीन कैसे कैसे थे, बिल्कुल सीधे टाइप के होंगे, है ना, तो आपको भी याद रहने वाला है लॉन्ग टाइम तक, मैंने अगर कह दिया तब। तो बात करते हैं जलालुद्दीन खिलजी कैसे थे, नाम से कुछ विपरीत, मतलब बहुत ही नरम दिल के। अब इनकी क्या देखने वाले हैं, जलालुद्दीन खिलजी की गृह नीति बताइएगा। तो इस क्वेश्चन में देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 4 में, वो हम देखेंगे जलालुद्दीन खिलजी की गृह नीति। तो यहां पर उत्तर डालेंगे, ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन को देखते हैं। गृह नीति के क्षेत्र में जलालुद्दीन खिलजी के शासनकाल की प्रमुख घटनाएं निम्नलिखित थी। जो जलालुद्दीन खिलजी हैं उनके शासनकाल की प्रमुख घटनाएं जो रही हैं उनको यहां पर हम देखने वाले हैं। तो जो पहली घटना हो जाती है वो हो जाती है मलिक छज्जू का विद्रोह। अब हम क्या देखेंगे, मलिक छज्जू का विद्रोह देखने वाले हैं। जलालुद्दीन जो खिलजी है, जैसे ही इन्होंने शासन संभाला, ठीक है, उसके बाद में क्या होता है, पहला उन्हें विद्रोह का सामना करना पड़ता है जिसे कहते हैं मलिक छज्जू का विद्रोह। तो सभी दिख रहा है ना, बिल्कुल। तो राज्यारोहण के दूसरे वर्ष में सुल्तान को मलिक छज्जू के विद्रोह का सामना करना पड़ा था। तो कह सकते हैं जैसे ही जलालुद्दीन खिलजी ने कार्यभार संभाला उसके दूसरे वर्ष, कह रहा है राज्यारोहण के दूसरे वर्ष ही सुल्तान को मलिक छज्जू के विद्रोह का सामना करना पड़ा था। कौन से? दूसरे वर्ष। आगे देखो, मलिक छज्जू बलबन का भतीजा था। जो बलबन है जो चालीसा का एक सदस्य था, कौन? बलबन। और बलबन ने ही चालीसा का क्या किया था? अंत किया था। अब बलबन का भतीजा कौन हो जाता है? बलबन का भतीजा हो जाता है मलिक छज्जू। कौन? मलिक छज्जू भतीजा था। और सुल्तान ने उसे कड़ा का सूबेदार नियुक्त किया था। कौन सुल्तान? जलालुद्दीन खिलजी ने। क्योंकि इस समय सुल्तान कौन है, शासक कौन है? जलालुद्दीन खिलजी। इसने क्या किया, सुल्तान कहां का, सुल्तान ने उसे कड़ा का सूबेदार नियुक्त किया था। कड़ा कहां पर है, यह क्वेश्चन बनता है कंपटीटिव एग्जाम में। कड़ा कहां हो जाता है? कड़ा हो जाता है अपने यूपी में, और यूपी के कहां पर? इलाहाबाद में। इलाहाबाद, जिसका नाम क्या कर दिया गया है बदलकर प्रयागराज, ठीक है। तो बात करते हैं जो सुल्तान ने उसे कड़ा का सूबेदार नियुक्त किया था वो कहां पड़ता है? यूपी में। यूपी में कहां पर? इलाहाबाद में।
अब जो मलिक छज्जू है वो कहां का सूबेदार है? कड़ा का सूबेदार बन चुका है। आगे देखते हैं, सुल्तान ने विद्रोहियों का सामना करने के लिए सेना का नेतृत्व स्वयं किया। जो विद्रोही थे उनका नेतृत्व स्वयं किसने किया था? जलालुद्दीन खिलजी ने, ठीक है, स्वयं किया। आगे देखो, ठीक है, स्वयं किया। उसकी सेना का अग्रिम भाग उसके द्वितीय पुत्र, जो द्वितीय पुत्र था, द्वितीय पुत्र, ठीक है, अर्कली खां, इनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन? अर्कली खां। अर्कली खां के नेतृत्व में था। बदायूं के निकट अर्कली खां ने मलिक छज्जू को पूर्ण रूप से पराजित किया। बदायूं के समीप, कहां पर? बदायूं के समीप निकट अर्कली खां, जो किसका पुत्र हो जाता है? जलालुद्दीन खिलजी का पुत्र हो जाता है दत्तक, ठीक है, ने मलिक छज्जू को पूर्ण रूप से पराजित किया था। कहां पर? बदायूं। और साथियों सहित उसे बंदी बना लिया। इन बंदियों को उसने सुल्तान के समक्ष प्रस्तुत किया। विद्रोहियों को प्राण दंड ना देकर उन्हें सम्मानित करना सुल्तान का, यहां पर दिख नहीं रहा, थोड़ा ऊपर करते हैं, ठीक है, देकर उन्हें सम्मानित करना और सुल्तान का अदृश्य दर्शिता, मतलब अदृश्य दर्शिता का कार्य था। उन्हें कैसा किया? जिन्होंने विद्रोह किया था उनके लिए प्राणदंड ना देकर क्या दिया? उन्हें सम्मानित किया गया। क्या किया गया भाई? मलिक छज्जू को सम्मानित किया गया और जिसके साथी थे। फिर दे रखा है इसका खिलजी अधिकारियों ने विरोध किया, क्योंकि खिलजी शासक है कौन? जलालुद्दीन खिलजी। तो विद्रोह कौन करेगा भाई? खिलजी ही लोग तो करेंगे, ठीक है। और इससे विरोधी है ना, कहां देख लिया हमने, पहुंच गए तो रुकिएगा, हाँ ऊपर, इसका खिलजी अधिकारियों ने विरोध किया। अहमद चप्प ने उसे, ये बहुत नाम इंपोर्टेंट है भी, अहमद चप्प, ये लास्ट तक आएगा। कहां तक आएगा? लास्ट तक आएगा। इसलिए अहमद चप्प को भी आपको याद कर लेना है, ठीक है, अहमद चप्प। तो अहमद चप्प ने उसे सावधान किया कि उसका कार्य सुरक्षा के विरुद्ध है। जब भाई तुम जो मृत्युदंड के अधिकार, मृत्युदंड देना चाहिए जिनके लिए, उनको क्या कर रहे हैं? प्रोत्साहित और क्षमा कर रहे हो, तो ये क्या है? ये हमारे सुरक्षा के विरुद्ध है, है ना, हमारी सुरक्षा के क्या है? विरुद्ध है। और इससे विद्रोहियों को प्रोत्साहित मिलेगा, बिल्कुल प्रोत्साहन मिलेगा, है ना, क्योंकि जब दोषियों को छोड़ रहे हैं तो और भी क्या बन जाएंगे, फिर दोषी बन जाएंगे, विद्रोहियों को प्रोत्साहन मिलेगा। लेकिन सुल्तान ने स्पष्ट कर दिया कि इस क्षण भर राज्य के लिए, क्षण भर, है ना, जिस मतलब कड़ा पर जो अधिकार कर रखा है उसके लिए वह लड़ाई कर रहा है, इस क्षण भर राज्य के लिए मैं कहां के लिए वह अपने साथी मुसलमानों का वध करके अपनी आत्मा को संकट में नहीं डालना चाहता। तो यहां पर जो जलालुद्दीन खिलजी हैं उनकी उदारता देखने को मिलती है। क्या कह रहे हैं? लेकिन सुल्तान ने स्पष्ट कर दिया कि इस क्षण भर राज्य के लिए मैं अपने साथी मुसलमानों का वध करके अपनी आत्मा को संकट में नहीं डाल सकता, है ना। यहां आपको उदारता देखने को मिलती है, किसके खिलाफ? मलिक छज्जू के खिलाफ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सॉरी मलिक छज्जू के तहत आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा जो विद्रोह हो जाता है वो हो जाता है ठगों के प्रति उदारता, है ना, सॉरी विद्रोह नहीं है, ये क्या है? ठगों के प्रति उदारता। अब यहां पर दो हेडिंग आप डाल सकते हो, ठगों और चोरों के प्रति उदारता भी लिख सकते हो, ठीक है, जो हम आगे देखने वाले हैं इसी में। चाहे ठगों के प्रति उदारता लिख देना, चाहे चोरों के प्रति, किसके? चोरों के प्रति उदारता। तो जलालुद्दीन ने ठगों और चोरों के बारे में भी इसी उदार नीति का पालन किया जिस प्रकार से मलिक छज्जू के अनुसार किया गया था, ठीक है, जिससे खिलजी अधिकारी वर्ग में असंतोष की वृद्धि हुई। जब वह दोषियों को क्षमा करते रहेगा तो जो खिलजी अधिकारी थे उन्होंने क्या देखने को मिला? उनमें असंतोष की वृद्धि देखने को मिली। दिल्ली के निकटवर्ती क्षेत्रों में राजनीतिक व्यवस्था के कारण चोरों और ठगों की कार्यवाही बढ़ गई। सुल्तान ने आरंभ में अनेक चोरों को क्षमादान देकर आशा की कि सुधार आएगा। उन्होंने क्या समझा कि अगर हम चोरों और ठगों को माफ कर देंगे तो क्या वह सुधर जाएंगे, है ना। उनके मन में क्या आया कि वह सुधर जाएंगे, मतलब उनमें सुधार आएगा। लेकिन इसके विपरीत अपराधों में वृद्धि हो गई और लगभग 1000 अपराधी पकड़े गए। सुल्तान ने उन्हें अपराधों के विरुद्ध चेतावनी भरा भाषण दिया और नावों में बिठाकर कहां पर? बंगाल छुड़वा दिया। कहां पर छुड़वाया? बंगाल छुड़वा दिया। इससे बंगाल में अपराधों की बाढ़ आ गई। अब अपराध कहां कर रहे हैं ये लोग? ये कर रहे हैं बंगाल में अपराध, ठीक है। तो यहां पर हो जाती है, देखने को मिलती है जलालुद्दीन खिलजी की ठगों और चोरों के प्रति उदारता। चाहे ठगों लिख देना चाहे चोरों लिख देना, हेडिंग एक ही होगी, ठीक है, काम एक ही हेडिंग करेगी, आराम से बनाकर लिख सकते हो। पहला कौन होगी? मलिक छज्जू का विद्रोह हो गया। दूसरी कौन होगी? ठगों के प्रति उदारता देखने को मिल जाती है या फिर चोरों के प्रति उदारता हमारी हेडिंग हो जाती है। हेडिंग बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखना। अगर हेडिंग मजबूत डालोगे तो नंबर मजबूत देखने को मिलने वाले हैं। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए, नोट्स चाहिए तो कहां मिलेगा? www.paperhacker.in से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं।
आगे हो जाती है मेरी हेडिंग नंबर थर्ड, ठीक है, जो कहती है सुल्तान के विरुद्ध षड्यंत्र। अब क्या देखने को मिला? अब देखने को मिला जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध षड्यंत्र रचा गया। देखते हैं, सुल्तान की उदार नीति कायरता। जो सुल्तान की उदार नीति थी वह कायरता, निर्बलता और अयोग्यता की प्रतीक थी। जो कायर नीति थी, क्योंकि कह सकते हैं जो उदार नीति है उनमें जो उदारता है जलालुद्दीन खिलजी के अंदर, वो कायरता, निर्बलता और योग्यता की प्रतीक थी। उनमें असंतोष इतना बढ़ गया था कि वह भोज के अवसरों पर खुले आम सुल्तान को सिंहासन से उतारने की बातें करने लगे। क्योंकि जब सुल्तान कैसा है, उदार नीति का है, कायर, निर्बल और अयोग्य है, तो क्या करेंगे वहां के लोग, क्या करने लगे, उनमें असंतोष इतना बढ़ गया, वहां की जनता में असंतोष इतना बढ़ गया कि वे भोज के, जो भोजन करते हैं, भोज के अवसरों पर खुलेआम सुल्तान को सिंहासन पर उतारने की बातें करने लगे। सुल्तान को यह ज्ञात था, लेकिन उसने यह सब रोकने के लिए कोई कार्यवाही नहीं की। जब योग्य नहीं है, उसमें इतना कह सकते हैं साहस नहीं है, तो इसलिए उसने कोई भी कार्यवाही नहीं की। कुछ महत्वाकांक्षी अमीर स्वयं सुल्तान बनने की कल्पना करने लगे। जो कुछ अमीर लोग होते हैं, यहां पर दे रखा है महत्वाकांक्षी, है ना, और अमीर लोग स्वयं अपने आप को क्या करने लगे, सुल्तान बनने की कल्पनाएं करने लगे। एक खिलजी सरदार कौन था? ताजुद्दीन कूची। कौन था? ताजुद्दीन कूची ने भोज के अवसर पर अमीरों ने जलालुद्दीन को हटाकर अहमद चप्प को, देखो फिर आ गए यहां पर, जिन्होंने पहली बार जब मलिक छज्जू आया था उसे माफ किया था जलालुद्दीन खिलजी ने, तब किसने कहा था, किसने विद्रोह किया था? एक कह सकते हैं उनके खिलाफ कि इसे मत छोड़ो, है ना, इसे मृत्युदंड दो, तो ये किसने कहा था? मलिक छज्जू ने कहा था, है ना, सॉरी अहमद चप्पू ने कहा था। किसने कहा था भाई? अहमद चप्प ने कहा था। तो अहमद चप्प बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं आपके एग्जाम के लिए, ठीक है, तो इनको लिखना पड़ेगा। जब ये क्वेश्चन आएगा तो आपको अहमद चप्प तो लिखना ही लिखना है, ठीक है। तो अहमद चप्प को सुल्तान बनाने की योजना बनाई, क्योंकि अहमद चप्प ने ही क्या किया था, जब मलिक छज्जू को छोड़ा जा रहा था तो अहमद चप्प ने इनके विरुद्ध कह सकते हैं कि कुछ इनके विरुद्ध है ना, कि अहमद चप ने मलिक छज्जू के, कह सकते हैं मलिक छज्जू को मृत्युदंड के लिए कहा था, मगर जलालुद्दीन खिलजी ने उन्हें मृत्युदंड नहीं दिया था। इसलिए जनता को पता था कि राजा बनने के लायक कौन है, अहमद चप है, है ना। तो इस प्रकार से अहमद चप को सुल्तान बनाने की योजना बनाई। सुल्तान ने सूचना प्राप्त होने पर भरे दरबार में उन सरदारों को निंदा की। किनकी? जो सरदार अहमद चप को सुल्तान बनाना चाहते थे उनकी क्या की? निंदा की, और अंत में चेतावनी देकर क्षमा कर दिया। उनको भी क्या कर दिया? क्षमा कर दिया। इस नीति का दुष्परिणाम यह हुआ कि सुल्तान के प्रति भय कम हो गया। तो यहां पर हमारी हेडिंग हो जाती है सुल्तान के विरुद्ध षड्यंत्र। क्या करने के लिए? अहमद चप को सुल्तान बनाने के लिए षड्यंत्र रचा गया था। ठीक है, तो यहां पर इस प्रकार से एक हेडिंग हमारी हो जाती है सुल्तान के विरुद्ध षड्यंत्र, जिसमें आपको एक हेडिंग तो डालना ही डालना है, अहमद चप नाम। ठीक है, क्योंकि षड्यंत्र इन्हीं के कह सकते हैं इनके लिए ही षड्यंत्र बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं, हेडिंग नंबर हमारी हो जाती है 4, जिसमें आपको हेडिंग देखने को मिलेगी सिद्धि मौला का षड्यंत्र। कौन सा? सिद्धि मौला का षड्यंत्र। अब सिद्धि मौला कौन है इसको देखते हैं, बहुत ही अच्छा बंदा है ये। ठीक है, तो सिद्धि फारस का एक दरवेश था। दरवेश किसे कहते हैं? पहली बात क्वेश्चन बन सकता है कि बताइएगा दरवेश किसे कहते हैं। तो दरवेश कहते हैं जो तपस्या वगैरह करने आते हैं, ऋषि मुनि, है ना। मगर यहां पर कौन थे? फारस का रहने वाला था, मुसलमान था, तो इसको हम अलग तरीका से कुछ और कहते होंगे। मगर यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर कह सकते हैं कि दरवेश, दरवेश को क्या कहूं, जो तपस्या वगैरह करने आते हैं ना, आप समझ सकते हो। ठीक है, तपस्या वगैरह करने कौन आते हैं? ऋषि मुनि वगैरह आते हैं। ऐसे ही कौन आए थे? फारस से आए थे। कौन? सिद्धि। ठीक है, तो यहां पर ऋषि लिख देते हैं, ठीक है, जो कि आपको याद रहे। तो कौन आए थे समझ सकते हैं, ऋषि आए थे। दरवेश किसे कहते हैं? ऋषि के लिए, जो अपनी कुछ कहते हैं सिद्धि करने के लिए आते हैं जगह जगह, वही हो सकता है। उसने सूफी पंथ में शेख, कौन है शेख? देखो यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है ये, फरीदुद्दीन गजशंकर। कौन? फरीदुद्दीन गजशंकर से क्या ली थी? दीक्षा ली थी। किसने? सिद्धि ने। सिद्धि ने किससे दीक्षा ली थी? वह ली थी फरीदुद्दीन गजशंकर से दीक्षा ली। बलबन के शासनकाल में वह एक साधारण कहां रहता था? कुटिया में रहता था। क्योंकि ऋषि वगैरह कहां रहते हैं? कुटिया में। क्योंकि जो कहां से आया था? फारस से आया था, फारस का रहने वाला था, यहां पर सिर्फ सिद्धि करने के लिए आया था।
तो बलबन के शासनकाल में वह एक साधारण कुटिया में रहता था। धीरे धीरे उसके अनुयायियों, अनुयायी कह सकते हैं कि मिलने जुलने वाले, ठीक है, अनुयायियों की संख्या में वृद्धि होने लगी। उसके अनुयायियों ने अनेक बलबनी तथा खिलजी सरदार थे। उसके जो अनुयायी थे, मिलने जुलने वाले लोग थे, उनमें कुछ बलबनी थे, बलबन मतलब कह सकते हैं बलबन के साथ में जो रहते थे बलबनी थे, और कुछ खिलजी शासक, खिलजी और सरदार हो जाते हैं, ठीक है, वह थे। सिद्धि ने विशालकाय खानकाह का निर्माण करवाया। खानकाह किसे कहते हैं? जहां पर लोग खाना खाने के लिए आते हैं, बिल्कुल फ्री, ठीक है। तो यहां पर जो सिद्धि था उसने विशालकाय खानकाह का निर्माण करवाया, जहां सहस्त्रों, अब सहस्त्रों को कहा गया है, स्त्री और पुरुष सभी लोग की बात हो रही है यहां पर, सहस्त्रों व्यक्तियों को प्रतिदिन भोजन कराया जाता था। स्त्री और पुरुषों को, व्यक्तियों को प्रतिदिन क्या कराया जाता था? भोजन कराया जाता था। इससे हजारों बेकार और निर्धन व्यक्ति खाना कहा में एकत्रित होने लगे, क्योंकि जब फ्री में खाना मिल रहा है तो क्यों नहीं जाएगा, है ना। तो वही हो जाता है, एकत्रित होने लगे। यह ज्ञात नहीं है कि सिद्धि जो है उसकी आय का स्रोत क्या था, क्योंकि ये तो भिखारी है, इसके पास पैसा कहां से आया, है ना। वही हो जाता है कि यह ज्ञात नहीं है कि सिद्धि की जो आय का स्रोत क्या था, लेकिन उसकी लोकप्रियता में अत्यधिक वृद्धि हुई। अनेक बलबनी सरदारों ने उसे सुल्तान बनाने का षड्यंत्र किया। यहां पर किसे बनाया जा रहा है? सिद्धि, जो एक कह सकते हैं कौन है, दरवेश है, ऋषि है, उसको क्या बनाने की यहां पर षड्यंत्र रचा जा रहा है, उसे सुल्तान बनाने का षड्यंत्र रचा जा रहा है। कहां पर हो सकता है, अनेक बलबनी सरदारों ने उसे सुल्तान बनाने का षड्यंत्र किया। षड्यंत्रकारियों ने राजवंश से संबंध जोड़ने के लिए सिद्धि का विवाह सुल्तान, किससे? सिद्धि जो था उसका विवाह सुल्तान नसरुद्दीन की पुत्री से, किसकी? नसरुद्दीन की पुत्री से कराना निश्चित किया। लेकिन षड्यंत्र खुल गया। जब भाई बहुत सारे लोग हैं, षड्यंत्र खुलेगा ऐसा ना, तो लेकिन षड्यंत्र खुल गया। सिद्धि और उसके अनुयायियों को बंदी बना लिया गया। दरबार में उलेमा वर्ग के अनेक सदस्य, जो उलेमा वर्ग होता है, होता होगा उस समय, ठीक है, तो यहां पर दे रखा है कि उलेमा वर्ग के, कहां चले गए भाई, मुझे क्या यहां पर हो जाता है, ठीक है, उलेमा वर्ग के अनेक सदस्य तथा कलंदर उपस्थित थे। उलेमा वर्ग के अनेक सदस्य तथा कलंदर उपस्थित थे, जो सिद्धि के धार्मिक प्रभाव से रुष्ट थे। रुष्ट मतलब गुस्सा, ठीक है, रुष्ट थे और बदला चाहते थे। सिद्धि ने आरोपों को अस्वीकार कर दिया। जो आरोप उस पर लगे थे कि मैं नसरुद्दीन की पुत्री से विवाह करना चाहता हूं और कौन क्या बनना चाहता हूं, सुल्तान बनना चाहता हूं, ये जो आरोप उस पर लगे थे उन्हें क्या कर दिया, अस्वीकार कर दिया। सिद्धि ने बार बार प्रतिवाद किया। सिद्धि ने क्या किया? बार बार प्रतिवाद किया कि मैं ऐसा षड्यंत्र नहीं रच रहा हूं, ठीक है। इससे सुल्तान क्रोधित हुआ। सुल्तान कौन हो गए? क्रोधित हो गया। इस पर एक कलंदर ने सिद्धि को चाकू मारा और अरकली खां ने सिद्धू को हाथी के पैर के नीचे कुचलवा दिया। जो अरकली खां कौन था? जिसने मलिक छज्जू से विद्रोह किया था। मलिक छज्जू को पकड़कर जलालुद्दीन खिलजी के सामने लाया था। और जो अरकली खां हो जाता है वो कौन था? वो हो जाता है जलालुद्दीन खिलजी का दत्तक पुत्र, ठीक है, जो हमने पहले देखा है। आगे देखते हैं अब किसको, सिद्धि को तो जो अरकली खां था, जलालुद्दीन खिलजी का पुत्र था, उसने हाथी के पैर के नीचे कुचलवा दिया। साधारण जनता का विश्वास था, है ना, साधारण जनता का विश्वास था कि यह आपदाएं सिद्धि के अभिशाप के कारण आई। संभवतः बर्नी सिद्धि को धार्मिक व्यक्ति समझता था। जो बर्नी था वह किसे? सिद्धि को एक धार्मिक व्यक्ति समझता था। वह लिखता है कि सिद्धि के वध के बाद दिल्ली में तूफान आया और उस क्षेत्र में सूखा पड़ गया। इस लाइन से कोई मतलब नहीं है, ये लाइन आप ना भी लिखोगे ना तब भी आपका कुछ नहीं होगा, इसे काटो, ठीक है, ये कोई काम की नहीं है तो इसे हटाओ, ठीक है भाई। सिर्फ ऊपर ऊपर की आपको देखना है। अब यहां पर देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने देखे किसके बारे में, जलालुद्दीन खिलजी के बारे में, ठीक है। कौन कौन से पॉइंट थे? चौथा हो जाता था हमारा सिद्दी मौला का षड्यंत्र जो रचा गया था जलालुद्दीन खिलजी के खिलाफ, सिद्दी को क्या बनाने के लिए, राजा बनाने के लिए, सुल्तान बनाने के। दूसरा हो जाता है सुल्तान के विरुद्ध षड्यंत्र रचा गया था, किसने, जो हो जाते हैं अहमद चप्प, जिसने क्या किया था, विरोध किया था, है ना, यहां पैसा मत करो, मत छोड़ो, है ना। आगे देखो जो दूसरी हमारा हो जाता है वो कौन सा, ठगों के प्रति उदारता, ठग और चोर हमारी हेडिंग हो जाती थी बिल्कुल। और जो फर्स्ट हेडिंग थी वो कौन सी थी, मलिक छज्जू का विद्रोह। यहां पर जलालुद्दीन खिलजी के जो गृह नीति होती है उसमें चार आपको याद करना है, ठीक है, आराम से आपको याद भी हो गए होंगे। छज्जू का विद्रोह हो गया और चोर तथा ठगों के प्रति उदारता हो गई, ठीक है, और षड्यंत्र हो गया सुल्तान के खिलाफ, और सिद्धि का जो षड्यंत्र होता है वो जाते हैं। चारों के चारों में याद हो गए बिल्कुल, अच्छी प्रकार से पढ़ भी लिए, याद भी हो गया होगा आपको, ठीक है। कुछ जो इंपॉर्टेंट नाम होते हैं वह आप लिख लीजिएगा और उन्हें याद कर लीजिएगा। इसकी हेडिंग बहुत महत्वपूर्ण है, हेडिंग अगर आपने मजबूत डालोगे तो आपको नंबर भी कैसे मिलने वाले हैं, मजबूत मिलने वाले हैं। और इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको कहां मिलेगी, www.paperhacker.in पर मिल जाएगी, वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और क्योंकि देखो अदरवाइज से आप लोगे तो आपको क्या मिलेगा, बिल्कुल अलग मिलेगा, ठीक है, सीधी बात, अलग अलग वाइज से मिलोगे तो आपको क्या मिलेगा, बिल्कुल अलग नोट्स मिलने वाला है। तो आप इसको लीजिएगा ना जो हम समझा रहे हैं यहाँ पर, जो कि आपको पेपर में लिखने में सहूलियत हो, ठीक है। तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।